बैगन की स्वादिष्ट सब्ज़ी बनाने के लिए सबसे पहले बैगन को अच्छी तरह से धुल लेंगे, फिर उसके बाद आधा आधा पीसेस में काट लेंगे इसी तरीके से। और यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने मसाले ले लिए हैं, आधा चम्मच मेथी दाना ले लिया है और एक चम्मच सरसों दाना, पीला वाला सरसों मैंने लिया है, दो चम्मच जीरा ले लिया है और थोड़ा सा लहसुन छील कर ले लिया है, पाँच से छः सूखी लाल मिर्च और दो चम्मच सौंफ ले लिया है, दो चम्मच धनिया, सूखा धनिया, एक चम्मच मंगरेल, इसको कलौजी भी बोलते हैं, और तीन से चार लौंग, पाँच से छः दाना मिर्च का ले लिए हैं और इसको कढ़ाई में डालकर हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। आप चाहें तो फ्रेंड्स इसमें हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। मैंने सूखी लाल मिर्च लिया हुआ है और इसको अच्छी तरह से रोस्ट कर लेंगे। और यहाँ पर ये रोस्ट हो चुका है, इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे और ठंडा होने के बाद मिक्सी जार में डालकर इसको दरदरा पीस कर तैयार कर लेंगे। ज़्यादा बारीक हमें नहीं पीसना है, दरदरा ही पीस कर तैयार करना है। इसी तरीके से देखिए मैंने पीस कर तैयार किया है, मैं आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए, ज़्यादा महीन हमें नहीं पीसना है। कढ़ाई गैस पे चढ़ाने के बाद उसमें डाल देंगे सरसों का तेल। ये सब्ज़ी सरसों के तेल में ही बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तेल गर्म होने के बाद सारे बैगन हम इसी में डाल देंगे और बैगन को उलट देंगे, एक साइड पूरे बैगन कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर इसे ढक देंगे। एक साइड पकने के बाद बैगन को पलट देंगे धीरे धीरे सारे बैगन को। इसी तरीके से देख सकते हैं आप, पलट देंगे। इसे पलटने के बाद उस साइड भी मीडियम फ्लेम पर ढककर पकाएँगे जब तक कि ये बैगन अच्छी तरह से गल ना जाए। यहाँ पर आप देख सकते हैं सारे बैगन अच्छी तरह से फ्राई हो गए हैं और अब हम इसे एक बर्तन में निकाल देंगे। बैगन तो फ्राई होते होते ही गल जाते हैं अच्छी तरह से। एक बर्तन में निकाल देंगे सारे बैगन और उसी तेल में कटा हुआ आलू भी डालकर अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। आलू फ्राई होने के बाद इसे भी एक बर्तन में निकाल देंगे। आप देख सकते हैं आलू फ्राई हो गया है। इसे थोड़ा सा और फ्राई हम कर लेंगे। और यहाँ पर देखिए फ्राई हो गया है, इसे हम एक बर्तन में निकाल देंगे।
आलूओं को मैंने निकाल दिया है और इसी कढ़ाई में डालेंगे थोड़ा सा और तेल। तेल डालने के बाद इसी में डाल देंगे दो छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे और जो मैंने मसाला पीसा हुआ है उसको भी इसी में डाल देंगे। इसे डालने के बाद इसको अच्छी तरह से मिला देंगे। मसाले मिलाने के बाद इसी में डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक और आधा गिलास पानी डाल देंगे। पानी डालकर अच्छी तरह से मिलाएँगे। गैस को हाई फ्लेम पे कर देंगे और मसाले को उबलने देंगे। एक से दो मिनट हम इसे पकाएँगे। ज़्यादा नहीं पकाना है मसाले को। और यहाँ पर आप देख सकते हैं मसाला हमारा पक रहा है। और अब हम इसी में सब्जियों को डाल देंगे जो मैंने फ्राई करके रखा हुआ है। सबसे पहले आलू डाल देंगे, फिर इसके बाद बैगन भी इसी में डाल देंगे। डालने के बाद हल्के हाथों से इसे धीरे धीरे मिला देंगे और कढ़ाई को मीडियम फ्लेम पर पाँच से दस मिनट तक ढक देंगे। बीच में इसे एक से दो बार खोलकर चला देंगे। इस सब्ज़ी का जो मसाला है फ्रेंड्स, ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। आप इसे एक बार ज़रूर से ट्राई करिएगा। ये सब्ज़ी खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। इसे आप दाल, चावल, रोटी, सब्ज़ी, पराठा, पूड़ी किसी भी चीज़ के साथ खाइए, ये बहुत ही टेस्टी लगता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं सब्ज़ी बनकर बिल्कुल तैयार हो गया है आलू बैंगन का। आप भी ट्राई करिए अपने घरों में। और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। फिर मिलते हैं अपने नए नए वीडियोस के साथ। तब तक के लिए राधे राधे।